चीनी कंपनियों को एक और झटका, बीएसएनएल-एमटीएनएल की 4G सेवाओं को अपग्रेड करने का टेंडर रद्द। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिजनेस की बात प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ वंदना शर्मा। दूरसंचार विभाग ने 59 चीनी मोबाइल ऐप्स को डिलीट करने के बाद बुधवार को दूरसंचार विभाग की बीएसएनएल और एमटीएनएल की 4G सेवाओं को अपग्रेड करने की निविदा रद्द कर दी है। सूत्रों के मुताबिक ऐसा चीनी कंपनियों को झटका देने के लिए किया गया है। केंद्र सरकार ने बीएसएनएल को निर्देश दिया था कि वो अपग्रेड के लिए चीनी उपकरण का इस्तेमाल ना करे, जिसकी लागत 7,000 से 8,000 करोड़ रुपए है। आपको बता दें कि नई प्रक्रिया से चीनी कंपनियों के अयोग्य होने की संभावना बढ़ गई है। जून में रहा जीएसटी कलेक्शन 90,917 करोड़ रुपए, मई में आए थे केवल 62,009 करोड़ रुपए। सरकार ने जून के महीने में जीएसटी से 90,917 करोड़ रुपए एकत्र किए। ये आंकड़ा मई में 62,009 करोड़ रुपए का था और अप्रैल में 32,294 करोड़ रुपए का। एक आधिकारिक बयान के मुताबिक जून 2020 में एकत्र सकल जीएसटी राजस्व 90,917 करोड़ रुपए है, जिसमें सीजीएसटी 18,980 करोड़ रुपए, एसजीएसटी 23,970 करोड़ रुपए, आईजीएसटी 40,302 करोड़ रुपए और उपकर 7,665 करोड़ रुपए है। जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने जीएसटी रिटर्न दाखिल करने की समय सीमा में राहत दी है। जून 2020 के दौरान अप्रैल, मार्च और यहां तक कि फरवरी के रिटर्न भी दाखिल किए गए हैं। चीन को सबक सिखाने के लिए पीएमओ ने बनाई खास रणनीति, विदेश से होगा जमकर निवेश। चीन के साथ चल रहे सीमा विवाद को लेकर भारत अपना रुख कड़ा कर रहा है। 59 चाइनीज ऐप बैन करने के बाद चीनी कंपनियों को बड़े प्रोजेक्ट से दूर करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पीएमओ ऐसी पॉलिसी पर काम कर रहा है जिसने चीन पर भारत की निर्भरता काफी कम हो जाएगी। साथ ही चीन के अलावा दूसरे राष्ट्रों से भरपूर निवेश भी मिलेगा। वहीं नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन योजना जो कई महीने से सुस्त पड़ी थी, अब उस पर भी सक्रियता से काम शुरू कर दिया गया है और 5 साल के भीतर भी इस योजना में 1.4 ट्रिलियन यूएस डॉलर का निवेश करने की तैयारी हो रही है। इसके लिए उन देशों और कंपनियों की सूची भी बनाई गई है जहां से अधिकतम निवेश आने की संभावना है। इस बाबत विदेशों में स्थित भारतीय दूतावासों की मदद ली जा रही है।
आपको बता दें कि इस योजना में 39% हिस्सा केंद्र का और राज्य का भी इतना ही हिस्सा रहेगा। वहीं प्राइवेट सेक्टर की हिस्सेदारी इसमें 22% तय की गई है। नितिन गडकरी ने कहा, हाइवे प्रोजेक्ट्स में बैन होंगी चीनी कंपनियां। सीमा पर नापाक मंसूबों से बाज न आने वाले चीन को भारत लगातार आर्थिक मोर्चों पर झटके दे रहा है। अब भारत अपने हाईवे प्रोजेक्ट से चीनी कंपनियों को बैन करने की तैयारी कर रहा है। ये जानकारी केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने दी है। चीनी कंपनियों को संयुक्त उद्यम पार्टनर जेवी के रूप में भी काम नहीं करने दिया जाएगा। गौरतलब है कि इससे पहले रेलवे के कई ठेकों से चीनी कंपनियों को बाहर कर दिया गया था। इतना ही नहीं, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने यह भी कहा कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के विभिन्न क्षेत्रों में चीनी निवेशकों के साथ कोई रिश्ता न रखा जाए। 1 जुलाई से आधार से जुड़े नियमों में हुआ बदलाव, बिना आधार नहीं होंगे कुछ काम। 1 जुलाई का दिन साल का सबसे अहम दिन हो सकता है, क्योंकि इस दिन इनकम टैक्स और आधार से जुड़े कई नियमों में बदलाव किया गया है। आपको बता दें कि अब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते समय आधार नंबर का ब्यौरा देना जरूरी होगा। इसका मतलब ये है कि आज से अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आप रिटर्न फाइल नहीं कर सकते हैं। साथ ही अगर आपके पास आधार नहीं है तो आप पैन कार्ड भी नहीं बनवा सकते हैं। इतना ही नहीं, विदेश मामलों में मंत्रालय ने आधार को पासपोर्ट बनवाने के लिए भी अनिवार्य कर दिया है। 1 जुलाई के बाद से अगर आपके पास आधार नहीं है तो आपका पासपोर्ट भी नहीं बन सकता। तो दोस्तों, इसी तरह की बाकी अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, जिससे आपको हर अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए OkCredit.
OkCredit, भरोसा व्यापार का।